To Vikram tutorial. Alcohol phenol and ether में आज हम लेके आए हैं फिनॉल। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने उस दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा जो फिनॉल से डरते हैं, जो फिनॉल का चैप्टर से डरते हैं और फिनॉल के क्वेश्चन से डरते हैं। इस वीडियो को देख लेने के बाद आप फिनॉल से बिल्कुल नहीं डरेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बता दें, कार्बोलिक एसिड को ही फिनॉल कहा जाता है। कार्बोलिक एसिड का फॉर्मूला होता है C six H five O H. इसको हम ए आर ओ एच भी बोल सकते हैं। और कार्बोनिक एसिड को कहते हैं एच टू सी ओ थ्री। ये ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा मिस्टेक आप गलती कर सकते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। इसका स्ट्रक्चर होता है जो आप देख सकते हैं, आपको स्ट्रक्चर यहाँ पे दिख रहा है, मैं दिखा देता हूँ। ये रहा आपका स्ट्रक्चर और इसको हम लोग बोलते हैं C six H five O H, इसको हम लोग फिनॉल कहते हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे, उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे। अब हम किस तरह से फिनॉल को बनाएंगे, कौन-कौन सी विधियां हैं, कौन-कौन सा मेथड है, उस मेथड की बात करेंगे। तो सबसे पहले हम क्लोरोबेंजीन से फिनॉल बनाते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो क्लोरोबेंजीन, देखिए इसको कहते हैं क्लोरोबेंजीन। क्लोरोबेंजीन में आप एन ए ओ एच के साथ जब रिएक्ट करा देते हैं, लेकिन उसका कुछ कंडीशन है, 623 केल्विन और 300 A T M, six two three kelvin and 300 atmosphere पे जब आप हीट करते हैं तो आपका क्या बन जाता है, फिनॉल बन जाता है। तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही सिंपल वे में आप इस सबको क्या करेंगे, लिख लिख के प्रैक्टिस करेंगे। ये वाला और ये वाला आप रिएजेंट को लिखिएगा और इधर छोड़ दीजिएगा और खुद देखेंगे कि क्या आप ये बना पाते हैं क्या। अगर इसको अच्छी तरह समझना है तो थोड़ा सा यहाँ पे एक ट्रिक दिमाग में रखिएगा, एन ए और सी एल प्लस माइनस ये निकल गया एन ए सी एल, ये ध्यान रखिएगा, और आपका ओ एच यहाँ से जुड़ गया। तो ये अगर थोड़ा-थोड़ा अगर अपना से भी ट्रिक बना लेते हैं तो आप ध्यान मतलब क्या बोलते हैं, आप आसानी से इसको समझ सकते हैं। अब दूसरा मेथड है एनिलीन से। ये आपका एनिलीन है। एनिलीन में आप जैसे N A N O two by S C L से रिएक्ट करा देते हैं तो आपका बन जाता है बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड। क्या बन जाता है, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड। ये बहुत ही ज़्यादा, जितना भी देखिए हम बताते हैं आप उसी का प्रैक्टिस लगातार कीजिएगा तो आपका फिनॉल बहुत ही ईजी लगने लगेगा। तो जैसे ही बन जाएगा आपका बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड, आप हाइड्रोलिसिस कर देते हैं और हाइड्रोलिसिस करने पर आपका फिनॉल मतलब प्रिपेयर हो जाता है। तो अब ये दूसरा मेथड रहा। तीसरा मेथड में हम क्या करते हैं, बेंजीन से बनाते हैं। बेंजीन में आप जैसे ओलियम से रिएक्शन कराते हैं तो आपका बन जाता है बेंजीन सल्फोनिक एसिड। और बेंजीन सल्फोनिक एसिड आप जैसे ही एन ओ एच और हाइड्रोलिसिस कर देते हैं और हीट करते हैं तो आपका बन जाता है फिनॉल। ये भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ध्यान रखिएगा ये वाला और ये वाला बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब तीस चौथा नंबर बढ़ते हैं।
ये आपका होता है, आपको क्या कहते हैं इसको, आइसोप्रोपाइल बेंजीन। और आइसोप्रोपाइल बेंजीन को हम क्यूमिन भी कहते हैं। तो क्यूमिन जैसे ही O2 से रिएक्ट करता है तो क्यूमिन हाइड्रोपेरोक्साइड बनता है। और क्यूमिन हाइड्रोपेरोक्साइड कैसे बनता है, इसको कैसे लिखें, तो C H three C H C H three ऊपर में लिख दीजिए और यहाँ पे एच को हटा करके ओ ओ एच लिख दीजिए। पेरोक्साइड, इसको पेरोक्साइड बॉन्ड कहते हैं। और जैसे ही आप हाइड्रोलिसिस करेंगे तो आपका क्या होगा, यहाँ से ओ एच यहाँ से ज्वाइन हो जाएगा और C H three C O C H three निकल जाएगा। तो इस प्रकार से आप फिनॉल बना सकते हैं। जैसे ही आप फिनॉल बनाएंगे तो केमिकल प्रॉपर्टीज अब हम उसका जानेंगे। तो केमिकल प्रॉपर्टीज बहुत इंपॉर्टेंट है और केमिकल प्रॉपर्टीज जानने से पहले एक चीज़ और जानना होगा कि फिनॉल जो होता है वो ऑर्थो एंड पारा देता है। अभी ऑर्थो और पारा क्या होता है, तो ऑर्थो पारा के बारे में डिटेल से भी कभी अगर मौका मिलेगा तो मैं आपको बताऊंगा। तो फिलहाल ये जानना है ऑर्थो एंड पारा। ऑर्थो ये ऑर्थो कहलाता है one and two group, one और टू पे रहे तो ऑर्थो एंड वन एंड फोर पे रहे तो पारा। अभी इस तरह से समझना है। तो सबसे पहले डाइल्यूट एच एन ओ थ्री से रिएक्शन कराइएगा फिनॉल का, तो ऑर्थो एंड पारा पे आपका नाइट्रो ग्रुप जाता है, तो इसको बोलेंगे ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल एंड इसको बोलेंगे पारा नाइट्रोफिनॉल। और इसको आप प्रैक्टिस करके देखिए, खुद बना करके देखिए, एकदम सिंपल है। H N O three N O two group में आता है इसमें। आप इसको अगर बढ़िया से जानना है, डिटेल में जानना है और बेहतरीन ढंग से जानना है तो आप नीचे में कमेंट करके बताइए, मैं इस पर अपने बता दूंगा कि किस तरह से ही एन ओ टू आया और वन, टू नंबर और फोर नंबर पे किस तरह से आया। आगे बढ़ते हैं दूसरा नंबर। जब फिनॉल देखिए डाइल्यूट एच एन ओ थ्री है और जब कॉन्क एच एन ओ थ्री से रिएक्शन कराइएगा तो आपका बन जाएगा टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल। और टू फोर सिक्स नाइट्रोफिनॉल को कहते हैं पिक्रिक एसिड। क्या कहते हैं? Picric acid. तो ध्यान रखिएगा और समझ समझ के पढ़िएगा, ठीक है, और इस पर लगातार प्रैक्टिस भी कीजिएगा। आइए हम बढ़ते हैं आगे का। आगे में आप देख सकते हैं कि फिनॉल जब ब्रोमीन, देखिए एकदम simple bromine, bromine in C H two, जब ब्रोमीन इन सी एच टू रहेगा तो ध्यान रखिएगा अलग बनता है एंड ब्रोमीन वाटर के साथ अलग रिएक्शन होता है। ब्रोमीन के साथ जब करते हैं तो आपका बन जाता है वही आपका टू, ये देखिए ये इसको टू ब्रोमोफिनॉल कहेंगे, इसको फोर ब्रोमोफिनॉल कहेंगे। और पारा जो होता है वो मेजर होता है प्रोडक्ट और ये माइनर प्रोडक्ट होता है। ये भी, ये सब चीज़ हम एक वीडियो में बना देंगे स्पेशल। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने पे फिनॉल जब ब्रोमीन वाटर से रिएक्ट करता है तो टू फोर सिक्स ट्राइब्रोमोफिनॉल बनता है। ध्यान रखिएगा जैसे कॉन्क वाला होता है उसी तरह ये भी रखिएगा टू फोर सिक्स ट्राइब्रोमोफिनॉल बनता है। अब बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन का। इंपॉर्टेंट रिएक्शन है कॉल्ब्स रिएक्शन। तो कॉल्ब्स रिएक्शन में क्या होता है, जैसे ही फिनॉल एन ए ओ एच से रिएक्ट करता है तो आपका बन जाता है सोडियम फिनोलेट। ये बन जाता है सोडियम फिनोलेट। ध्यान रखिएगा, ध्यानपूर्वक देखिए, ये बन जाता है सोडियम फिनोलेट। और सोडियम फिनोलेट जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोलिसिस कर दीजिएगा तो आपका बन जाएगा टू हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड और इसको कहते हैं सेलिसाइलिक एसिड। और इस ये रिएक्शन जो हुआ उसे कहते हैं कॉल्ब्स रिएक्शन। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा।
आगे बढ़ते हैं, राइमर टीमन रिएक्शन या रीमर टीमन रिएक्शन भी कहा जाता है। जब फिनॉल आपका क्लोरोफॉर्म एंड NOH के साथ जब हाइड्रोलिसिस कर देते हैं तो आपका बन जाता है सेलिसाइल्डिहाइड। और इसका डिटेल से किस प्रकार से आया, अगर डिटेल जानना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट करके बताइए, मैं इसको डिटेल से बताऊंगा। अब सातवां है फिनॉल को जिंक डस्ट के साथ, जैसे ही फिनॉल को जिंक डस्ट के साथ हीट कीजिएगा तो आपका बन जाएगा बेंजीन। और ये बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है रिएक्शन है, इसे आप लोग जरूर से जरूर कॉपी में लिख करके प्रयास लगातार ट्राई कीजिएगा कि क्या बना पा रहे हैं। और लास्ट रिएक्शन है फिनॉल जब हम सोडियम डाइक्रोमेट के साथ आप प्रेजेंस इसका रहता है एच टू एस ओ फोर का, तो बन जाता है बेंजोक्विनोन। ये बेंजोक्विनोन बोलते हैं, तो ध्यान रखिएगा, इसको भी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। और साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख दिए हैं, practice continuously until you reach your goal, practice daily to write. ठान लिए हैं कुछ करने का तो फिर क्यों रुक जाने का, तो लगातार प्रैक्टिस करते रहिएगा। देखिए ये, ये हम सुंडी भी चल रहा है यहाँ पे, तो आप लोग वीडियो को देखिए, एंजॉय कीजिए और अच्छा लगे और हेल्पफुल लगे तो अपने सारे दोस्तों तक फैला दीजिए, क्योंकि हम इस तरह का बेहतरीन केमिस्ट्री का वीडियो लाते रहेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद जिसने भी इस वीडियो को देखा, और आप लोग पढ़ते रहिए, स्माइल करते रहिए और जीवन में जो कुछ भी पाने का ठान लिए हैं जरूर पाके दम लीजिएगा। Thank you very much.